Uttar Pradesh में कांग्रेस 2024 की तैयारी जरूर कर रही है, लेकिन सबसे खास बात है रायबरेली। रायबरेली में किस तरीके से कांग्रेस अपना आगे का चक्र बढ़ाएगी, क्योंकि उसने अपना प्रदेश का अध्यक्ष चुना है और देश में भी मल्लिकार्जुन खड़गे के रूप में, लेकिन वहां से दिनेश प्रताप सिंह यानी कि जो मंत्री भी हैं उत्तर प्रदेश सरकार में और रायबरेली से पूरी तरीके से रूबरू हैं और कहीं ना कहीं कॉम्पिटिटिव है सोनिया गांधी के, उनका क्या मानना है? सर, जिस तरीके से अब प्रदेश अध्यक्ष चुना गया है, उत्तर प्रदेश का तो पहले ही चुन लिया गया था, उससे अब देश का चुना गया कांग्रेस का, आपको लगता है कितना चैलेंजिंग है रायबरेली के लिए? क्या कांग्रेस अपना नेतृत्व खड़ा कर पाएगी रायबरेली में?
ये राजनीतिक पार्टियां अपना अध्यक्ष चुनती रही हैं, ये नई कोई बात नहीं है। उन्होंने चुना है तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई आ, बड़ा अंतर होने जा रहा है। और मैं कह सकता हूं कि अब खड़गे जी क्या लड़ पाएंगे ये पूरा देश जानता है। जिस नरेंद्र मोदी जी से गांधी परिवार पूरा बारी बारी से लड़ा, वो नहीं लड़ पाया है, तो मैं नहीं समझ सकता कि खड़गे जी 80 बरस के हैं वो लड़ पाएंगे। राहुल गांधी, प्रियंका गांधी 50-50 साल के हैं, वो नहीं लड़ पा रहे हैं, तो खड़गे जी कैसे लड़ पाएंगे? और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी भगवान कृष्ण के रूप में जिस रथ पर सवार हैं और उस रथ की बागडोर मोदी जी के हाथ में और उस रथ पर सवार हैं हमारे देश के यशस्वी गृह मंत्री और उनके हाथ में गांडीव है। जब तक ये गांडीव हमारे यशस्वी गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह के हाथ में रहेगा तब तक नाटगे न खटगे, गांधी न बांधी रहेगी भाजपा की आंधी सिर्फ, इसके अलावा और कुछ नहीं होना है।
लेकिन सोनिया गांधी वहां से एमपी हैं और आप भी कहीं ना कहीं एक प्रबल दावेदार के रूप में रहे हैं और जनता भी आपको पसंद करे। आपको लगता है इस बार का जो चुनाव होगा वो कहीं ना कहीं बीजेपी के पक्ष में हो पाएगा?
आ, मैं समझता हूं आज भी बीजेपी के पक्ष में रायबरेली है, सोनिया गांधी के पक्ष में तो कम से कम नहीं है। प्रधान हो, ब्लॉक प्रमुख हो, जिला पंचायत अध्यक्ष हो, विधायक हो, एक भी वहां पर कांग्रेस का नहीं है। और सोनिया गांधी भी पचहत्तर हजार के मतों के अंतर से जीत करके गई हैं, वो भी चार दलों के प्रत्याशी के रूप में, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, अपना दल, अपना दल कृष्णा पटेल और कांग्रेस पार्टी। इन चारों पार्टियों का अगर वोट शेयर अलग कर दिया जाए, इसमें से एक भी वोट शेयर अलग कर दिया जाए तो सोनिया गांधी वैसे हारी है। जमीनी हकीकत तो यही है कि उनको साढ़े पांच लाख वोट मिला है, जिसमें तीन लाख वोट सपा, बसपा, अपना दल का है और दो लाख वोट सोनिया गांधी का है। और भारतीय जनता पार्टी पिछले 2019 के चुनाव में पौने चार लाख वोट हासिल करके, मैं तो ये समझता हूं कि सोनिया गांधी एक लाख पचहत्तर हजार से भारतीय जनता पार्टी से हारी है। लेकिन ये सही है कि संवैधानिक पद है, सर्टिफिकेट उनको मिला है, तो मैं कह सकता हूं वो हमारी सांसद हैं, लेकिन कांग्रेस है रायबरेली में ये कहना तो उचित किसी दशा में नहीं है।
तो क्या 2024 में अब आप चैलेंज देंगे सोनिया गांधी को, वहाँ से सीट निकाल के लाएँगे बीजेपी के लिए?
हमारी भारतीय जनता पार्टी का निर्णय है कि उत्तर प्रदेश में 80 की 80 सीटें जीत, जीत करके आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में हम लोग अगला प्रधानमंत्री बनाने के लिए मोदी जी को देंगे और जिसमें रायबरेली की सीट भी शामिल होगी। भारतीय जनता पार्टी का जो निर्णय होगा उसको रायबरेली से जिता करके हम लोग देंगे। सोनिया गांधी इस बार चुनाव नहीं जीतेंगे क्योंकि वो जब से जीत करके गई हैं आज तक पलट के नहीं आई हैं और यहाँ तक कि सर्टिफिकेट लेने खुद नहीं आई हैं। तो जो मतदाता उनको वोट देता है, सांसद विधायक बनाता है, वो मानता है कि हमारे सुख दुख में हमारा सांसद विधायक काम आएगा। तो सोनिया गांधी <coughs> किसी दशा में हमारे रायबरेली वासियों के काम नहीं आई हैं और रायबरेली वासियों को कहती हैं कि हम बीमार हैं, जबकि कर्नाटक में वो पदयात्रा करते देखी जाती हैं। तो अपने दायित्वों का निर्वहन जिसकी उन्होंने संवैधानिक रूप से शपथ लिया है, उस शपथ के अगेंस्ट वो हमारे रायबरेली वासियों की कोई सेवा नहीं कर रही है और अपने बेटे का सर्वाइवल के लिए वो प्रयास कर रही है, कर्नाटक में पदयात्रा कर रही है। तो उनको तो अपना बेटा, अपना परिवार दिखाई देता है। रायबरेली के बेटे से उनका कोई लेना देना नहीं, रायबरेली के बेटों से उनको कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हम कह सकते हैं देश के प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हमारा रायबरेली फल फूल रहा है। मुझे किसी सोनिया गांधी की रायबरेली, रायबरेली में आवश्यकता नहीं है।
हाँ, तो दिनेश प्रताप जी साफ तौर से बड़ी बात कही है कि सोनिया गांधी एमपी तो हैं, लेकिन वो अपने बेटे के लिए खड़ी हैं, ना कि रायबरेली के बेटों के लिए खड़ी हैं। तो ऐसे में अब बीजेपी पूरी तरीके से वहाँ से जीतकर प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी को फिर से खड़ा करेगी। लखनऊ से कैमरा पर्सन नीरज कुमार के साथ आशीष श्रीवास्तव, aaj tak.